Hello welcome back students, आपका स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पे। बच्चों आज मैं आपको एक पोएम बताने जा रहा हूँ जो है blood. ये blood poem kamla das ने लिखी है, काफ़ी बेहतरीन कविता है। इस कविता को सीखेंगे, समझेंगे हम लोग। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज के पोएम को। हम लोग लाइन बाय समझेंगे। कविता बहुत लंबी है लेकिन बहुत ब्रीफ में इसको समझने का प्रयास करेंगे, हर एक लाइन को समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। लाइन वाइज हम लोग kamla das की इस कविता को जो blood है इसको समझेंगे, सीखेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं। और मैं बता दूं, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना। आपके अंग्रेजी कैसे स्ट्रांग हो इसको लेकर के बहुत सारे वीडियोज़ बने हुए हैं चैनल पे, आप ज़रूर से ज़रूर देखना। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। सी, यहाँ kamla das कह रही हैं इस कविता में जो शुरुआत है, kamla das कह रही हैं व्हेन वी वर चिल्ड्रन, जब वो बच्चे थे, जब वो छोटे थे, माय ब्रदर एंड आई, मैं और मेरा भाई, and always playing on the sands, drawing birds and animals. हम लोग बालू पे खेला करते थे। जो केरला का स-, इलाका है वहाँ शोर है, वहाँ पे बालू पे हम लोग खेला करते थे, काफ़ी खेलते थे। जानवर भी आसपास, पक्षी भी आसपास, और हम लोग बालू पे खेला करते थे। हम लोग भाई बहन बालू पे खेला करते थे। ये kamla das का स्टार्टिंग लाइन है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, our great grandmother said one day, लेकिन मेरी ग्रेट ग्रैंड मदर एक दिन मुझे बताती है, कहती है, क्या कहती है, you see this house of yours, क्या तुमने इस घर को देख रहे हो। ये एक्चुअली घर बता रहे हैं, जो उनके घर हैं, kamla das के घर हैं, उनके ग्रैंड मदर के जो घर हैं उस घर के बारे में बता रहे हैं। उनकी ग्रैंड मदर बोल रही है तुम इस घर को देख, देख रहे हो। Now 300 years old, it's falling to little bits. ये घर अब 300 साल पुराना हो चुका है और धीरे धीरे टूट के गिर रहा है। बिफोर आवर वेरी आइज, हम लोग के आंखों के सामने ये घर टूट के गिर रहा है। The walls are cracked and torn and moistened by the rains. जो दीवारें हैं वो क्रैक हो गई है, जो दीवारें हैं वो क्रैक हो गई और फट गई हैं। और क्या हुआ है, and moistened by the rains, और बारिश अत्यधिक होने के कारण उसमें मॉइस्चर आ गया, नमी आ गई है दीवारों में। तो ये हालत बता रही है, ये हालत बता रही है अपने घर की जो बहुत दिन पुराने का है, 300 साल पुराने का, अपने विरासत की बात यहाँ kamla das की ग्रैंड मदर बता रही है इस पोएम में, ठीक है। The tiles have fallen here and there, the windows whine and groan.
टाइल्स जो हैं उस घर में जो टाइल्स लगे हुए थे वो भी इधर उधर छितरा गए हैं और जो विंडोज़ हैं, जो खिड़कियां हैं घर के, वो काफ़ी कराह रहे हैं। काफ़ी कराह रहे हैं मतलब उसकी कंडीशन अच्छी नहीं है, वो ख़राब स्थिति में है। इसलिए विंडोज़ जो हैं, खिड़कियां जो है बहुत कराह रहे हैं, उनकी स्थिति काफ़ी ख़राब है, टूट गए हैं। ठीक है। And every night the rats come out of the hole and scamper past our doors. और हर एक रात को क्या होता है, चूहे अपने होल से निकल जाते हैं, अपने बिल से निकल जाते हैं और दरवाजे के चारों ओर इधर उधर मंडराने रखते हैं, घूमने रखते हैं। ठीक है। The, the snake shrine is dark with weeds and all the snake gods in the shrine uh, have lichen on their hood. Oh, it hurts me, she cried. और उनकी ग्रैंड मदर को ये भी दुख होता है देख करके कि वहाँ जो सांप जो हैं, नाग देवता हैं, सांप जो भी जो भी हैं वहाँ जो रह रहे हैं, उनको देख करके आ, इनकी ग्रैंड माँ, kamla das की ग्रैंड माँ काफ़ी दुखित होती हैं, वो काफ़ी चिल्लाती है और रोती है। ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं वाइपिंग अ रेडन आई। वो दुखी होती है अपनी आ, उनके आंखों में जो आंसू आ जाते हैं वो पोंछते हुए बोलती हैं कि वो अपने घर की स्थिति के बारे में बताती है, अपने हेरिटेज के बारे में बताती है और काफ़ी दुखी होती है। वो अपने रेड एंड आई जो रोते रोते उनके आँख लाल हो गए थे उनको पोंछते हुए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं For I love this house, it hurts me much to watch it die. मुझे इस घर से बहुत प्रेम है, मैं इस घर को जाते हुए मरते हुए देख रहा देख रही हूँ, लेकिन इस घर से मुझे बहुत प्रेम है। When I grow old, when I grow old, I said, and every uh, and very very rich, I shall rebuild the fallen walls. अब यहाँ kamla das कहते हैं कि अपने ग्रैंड मदर को जब मैं बड़ी हो जाऊंगी और जब मैं बहुत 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 अमीर हो जाऊंगी तब मैं इस घर को फिर से रिबिल्ड करूंगा, फिर से बनाऊंगा। इसका जो दीवारें गिर गए हैं, इस इन दीवारों को मैं फिर से बनाऊंगी। And make new and make new this ancient house, और मैं इस पुराने घर को बिल्कुल <clears throat> नया बना दूंगा। ठीक है। My great grandmother touched my cheeks and smile. और मेरी ग्रेट ग्रैंड मदर ये मेरी बातों को सुन करके वो आती है, मेरी चिक्स को टच करती है और स्माइल करती है, मेरे गालों को टच करके वो स्माइल करती है। She was really simple. अब मेरी ग्रैंड मदर बिल्कुल सिंपल है। Fed on God, fed on God for years, for all her feast were monotonous, for the only dish was always God. उन्हें, मेरी ग्रैंड मदर को उन्हें भगवान पे काफ़ी ज़्यादा विश्वास है, वो काफ़ी ज़्यादा विश्वास है और उन्हें पूजा करते हैं, काफ़ी ज़्यादा पूजा करते हैं मेरी ग्रैंड मदर। ठीक है।
भगवान के सिवा और भी सारी चीज़ें जो भी है उनके लिए, उनमें काफ़ी निराशता उनमें है, काफ़ी ज़्यादा रुचि नहीं होती, लेकिन सबसे ज़्यादा रुचि जो उनमें होती है वो भगवान को लेकर के होती है। हमारी grand grand mother, great grand mother, ठीक है, great grand mother sorry. At the rest were condiments, she told us how she rode her elephant. वो अपने बचपन के दिनों को भी बताती है उनकी ग्रेट ग्रैंड मदर kamla das को कि कैसे वो एलिफेंट को राइड करती थी, हाथियों पे, हाथी पे चढ़ा करते थे। हाथी पे चढ़ना एक बहुत बड़ा प्राइड माना जाता है, आ, ये हाथी पे चढ़े हैं लोग। When she was ten और इलेवन, वो हाथी पे कब चढ़ा करती थी? जब उसकी उम्र दस या ग्यारह साल की थी। Every Monday with without fail to the Shiva shrine, और हर एक मंडे को एक बार भी फेल नहीं होती थी, एक बार भी भूलती नहीं थी, वो शिव शिवा श्राइन जाते थे, यानी शिव मंदिर जाती थी पूजा करने के लिए। तो अपनी आस्था को भी यहाँ बता रही है उनकी great grand mother. And back to home again, और फिर वापस घर आते थे। And told us of the jewels box, jewel box, और घर आकर के वो ग्रेट ग्रैंड मदर मुझे अपने जेवल के बारे में बताती है कि उनके पास कितने आभूषण हैं, कितने पुराने हैं, कितने कितने किस तरह के हैं, क्या डिज़ाइन के हैं, वो सारे जेवल के बारे में मुझे बताती थी। And the brocade from the north, और नॉर्थ से जो ख़रीदा गया, लाया गया ब्रॉकेट है, ब्रॉकेट होता है जरी लगा हुआ कपड़ा जो काफ़ी खूबसूरत होता है, उसके बारे में हमारी ग्रैंड मदर हमें बताती थी। तो इस कविता में आ, kamla das अपने हेरिटेज के बारे में बताती है, उनकी ग्रैंड माँ कैसे सफ़र करी है एक विरासत को संजोए में, अपने घर को संजोए में, और जब <clears throat> संजोना छोड़ दी, मतलब उस ओर ध्यान जब नहीं पड़ा तो उसमें बहुत सारी दिक्कतें आ गई, उनके घरों में दिक्कतें आ गई। जैसे मैंने बताया कि लिखा गया इसमें टाइल्स जो हैं वो इधर उधर हैं, दीवारें गिर गई हैं, सांप आ गए हैं, चूहे आ गए हैं, जो काफ़ी हर्ट करता है उन्हें। तो ये नेक्स्ट लाइन देखते हैं कि अपने जो ग्रैंड ग्रेट ग्रैंड मदर है वो क्या बता रही हैं। And the perfume and the perfumes and oils, वो अपने परफ्यूम्स और ऑयल्स के बारे में बताती हैं जो परफ्यूम वो यूज़ करती है। And the sandal for her breast, और जो सैंडल, सैंडल की जो परफ्यूम्स होते हैं जो बॉडी में लगाया जाता है उसके बारे में उसकी ग्रेट ग्रैंड मदर बताती है, यानी kamla das की ग्रेट ग्रैंड मदर बताती है, ठीक है। And her message to and her marriage to a prince, वो अपनी मैरिज के बारे में भी बताती है कि कैसे उनकी मैरिज हुई थी, उनकी शादी हुई थी। Who loved her deeply for a lovely short year and died of fever in her arms. और वो कैसे उनके जीवन जो है, उनकी मैरिड लाइफ है, सिर्फ एक साल चली थी और फीवर की वजह से उनके हस्बैंड की डेथ हो गई थी उनके आर्म्स में। ये काफ़ी दुखद स्थिति को बताती है वो।
kamla das अपनी ग्रेट ग्रैंड मदर के बारे में। तो उनकी डेथ कैसे हो गई थी, उनके जो ग्रैंड ग्रेट ग्रैंड मदर है उनके हस्बैंड की डेथ कैसे हो गई थी वो बता रही हैं इसमें, ठीक है। शी टोल्ड अस, यानी उसकी ग्रेट ग्रैंड मदर kamla das को बताती है और kamla das उस चीज़ को बयां करती हैं, लिखती हैं। बहुत बेहतरीन कविता। दैट, दैट होगा, that we had the oldest blood, my brother and she and I. ये भी बताती है उसकी ग्रेट ग्रैंड मदर की we had the oldest, uh, blood, यानी मेरे, uh, भाई, मैं, um, my brother, she and I, यानी कि हम तीनों के पास ओल्डेस्ट, ओल्डेस्ट blood है। ओल्डेस्ट यहाँ blood जो है, the oldest blood, um, in the world, a blood thin and clear and fine, यानी हम लोग के जो blood है वो थिन, क्लियर एंड फाइन है, यानी परफेक्ट, यानी प्योर blood है हम लोग के पास, ऐसा कहने का मतलब है यहाँ पे। While in the veins of the, uh, always poor and in the veins of new rich man flowed a blood thick as cruel and muddy as ditch. तो देखिए यहाँ दो blood के बारे में ओ, kamla das की ग्रैंड मदर, ग्रेट ग्रैंड मदर बताती है, यानी kamla das इसमें बताती है, लिखती हैं कि poor has pure blood, poor जो हैं, पुअर है प्योर blood, यानी पुअर के पास, गरीब लोगों के पास प्योर blood होते हैं, ठीक है। जबकि वहीं अमीर लोगों के वेन में जो blood चलती है, चलता है, वो blood थिक एज क्रूएल, वह क्रुएल्टी से भरा हुआ blood होता है, उसमें, अ, प्योरिटी नहीं होती है। अमीर लोगों के blood में प्योरिटी नहीं होती है, ठीक है। तो दो blood के बारे में यहाँ बताया गया, गरीब लोगों के पास शुद्ध blood यानी प्योर blood और अमीर लोगों के पास क्रूएल blood होते हैं, वो दूसरों को प्रताड़ित करने में ज़्यादा रुचि या आनंद लेते हैं, जबकि गरीब लोग के पास प्योर blood होते हैं, उसमें उन्हें कोई दिक्कत नहीं होती है। Finally she lay lying in her 86 years. और यहाँ kamla das बता रही हैं कि उनकी ग्रेट ग्रैंड मदर अब 86 में है, इट मीन्स 86 ईयर्स में है और वो मर रही है, वो डाइंग कर रही है, वो मर रही है। अ वुमेन वेरिड बाय कंप्रोमाइज़, उनके सारे कंप्रोमाइज़ उनके साथ है, उनकी ग्रेट ग्रैंड मदर के सारे कंप्रोमाइज़ उनके साथ है। Now she is, uh, 86 years and she is dying, वो मर रही है। Her legs, uh, quilted with arthritis and with only a hard cough for comfort. उस समय वैसी स्थिति में उनकी ग्रेट ग्रैंड मदर, um, का जो स्थिति है वो काफ़ी, अजीब है। वो अपनी कंप्रोमाइजेस को लिए हुए हैं और उन्हें आर्थराइटिस हो गए। आर्थराइटिस एक तरह की बीमारी होती है जिसे वात भी बोलते हैं, ठीक है। And with only a hard cough, और उन्हें काफ़ी ज़्यादा तेज़ कफ भी है जिसकी वजह से उनकी डेथ हो रही है, उनकी डाइंग हो रही है और बहुत अजीब कंडीशन में है वो। फॉर कंफर्ट, देखिए नेक्स्ट लाइन में, I look into her eyes. अब kamla das बताती कि मैं उनकी आंखों में देख, देखती हूँ, मैंने उनकी आंखों में देखा, हर पुअर ब्लरी आइज, उनकी आंखें मुंद रही थी, उनकी आंखें मुंद रही थी। इट मीन्स कि she is about to die, ठीक है। And prayed that we should not grieve so much about the house. और kamla das यहाँ तक कहती है कि उस घर के बारे में यहाँ फिर जिक्र करती है कि वह उस घर के बारे में अब कोई ग्रीव नहीं करना है, उस घर के बारे में कोई ग्रीव नहीं करना है। I had learned by then most lessons of defeat, यानी कि kamla das बताती कि मैंने भी, अ, हारना सीख लिया, मैंने भी लेसन सीखे हैं कि कैसे हारा जाए कैसे जीता जाए, तो उस तरह के लेसन्स मैंने सीख लिए हैं, तो उस घर के प्रति अब ग्रीव नहीं करना है। Had found out that, uh, that to grow rich was a difficult feat. इसके पहले kamla das बता रही थी कि मैं जब बड़ी हो जाऊंगी, अमीर होंगी, तो इस घर को फिर से मैं बना दूंगी, इस हेरिटेज को मैं फिर से बना दूंगी, यानी जो विरासत kamla das को मिली थी उसको फिर से वो बना देगी। लेकिन यहाँ बताते कि रिच, रिच होना बिल्कुल डिफ़िकल्ट, अ, चीज़ है, अमीर बनना बिल्कुल अलग चीज़ है, काफ़ी मेहनत वाला चीज़ है, काफ़ी, अ, डिफ़िकल्ट चीज़ है। तो मैंने लेसन्स भी सीखे हैं डिफीट होने के, तो ये बता रही है। द हाउस वाज क्रॉचिंग, अभी हम फिर घर के बारे में बता रहे हैं कि हाउस वाज क्रॉचिंग, यानी जो घर थे, जो घर था वो क्रॉचिंग हो रहा था, वो काफ़ी झुक गया था। इट मीन्स कि उसकी कंडीशन काफ़ी अच्छी नहीं थी, सारी चीज़ें टूट गई थी। ऑन इट्स एल्बो देन, यानी पूरी तरह से वो घर झुक गया था। It look that night in the, it look that night in the pallid moon, यानी चंद्रमा की रोशनी में वो घर बिल्कुल पीला पीला नज़र आ रहा था। सो, um, ग्रोटेस्क्यू एंड एलाइव, यानी वो घर का स्थिति काफ़ी विचित्र हो गया था, उसकी स्थिति काफ़ी ख़राब थी। When they burned my great grandmother over the log, over logs of mango tree. अब यहाँ kamla das बताते कि उनकी ग्रेट ग्रैंड मदर को जब जलाया जाता है, ये परंपरा होती है, अम, धर्मों में परंपरा होती है, तो इनके धर्म में, हिंदू धर्म में, अम, लॉग पे जलाया जाता है, और भी धर्मों में इस तरह की बातें होती होगी। तो बोलती है कि जैसे उनकी ग्रेट ग्रैंड मदर को मैंगो के जो लॉग्स हैं, टुकड़े हैं, अ, जो लकड़ियाँ हैं, उसके ऊपर उसकी ग्रेट ग्रैंड मदर को जलाया जाता है।
I looked once at the house, मैं फिर से उस घर को देखी, मैं घूम करके उस घर को फिर से देखी जिसे हमारी ग्रैंड ग्रेट ग्रैंड मदर संजो के रखी थी, बनाई थी, उसकी जो विरासत थी उस विरासत को मैं फिर से घूम करके देखी। And and then again and again, मैं बार बार उस घर को देख रही थी। For I thought I was the window close, ठीक है, तो वहाँ मैंने देखा कि सारी खिड़कियाँ जो है वो बंद पड़ी थी, वो बंद पड़ी थी, like the closing of her of the eyes. वो खिड़कियाँ कैसे बंद पड़ी हुई थी, जैसे उसकी ग्रेट ग्रैंड मदर अपनी आंखें मूंद ली थी। इट मीन्स कि शी डाइड, वो जैसे ख़त्म हो गई थी, मर गई थी, उसी तरह लग रहा था कि घर की सारे जो खिड़कियाँ हैं वो बंद हो गए हैं, उसमें अब कोई जान नहीं है। I thought I heard the I heard the pillar groan. अब मैंने ये भी देखा कि जो घर के पिलर्स थे वो काफ़ी ग्राउंड कर रहे थे, काफ़ी करा थे। इट मीन्स कि उनकी स्थिति अच्छी नहीं थी, ठीक है। And the dark rooms have a sigh, I said forth again. और जो डार्क रूम्स थे, जब अब कोई उस घर में नहीं रह रहा है तो वो रूम डार्क हो गए थे, उसमें कोई लाइट वगैरह नहीं थी, तो वो रूम भी काफ़ी अजीब लग रहे थे, विचित्र लग रहे थे। तो किस तरह से बयां करी है kamla das अपने ग्रेट ग्रैंड मदर की विरासत को इस पोएम के माध्यम से, हम लोग सीख रहे हैं, समझ रहे हैं। हम लोग फिर देखते हैं कि अगला लाइन में वो क्या कह रही है। सो स्टूडेंट्स, हम लोग नेक्स्ट लाइन में देखते हैं कि जब kamla das अपनी ग्रेट ग्रैंड मदर को खो देती हैं, जब वो मर जाती हैं तो क्या करती हैं। देखिए वो करती हैं, I set for I set forth again for other town, यानी kamla das उस विरासत को छोड़ करके, उस घर को छोड़ करके टाउन की ओर चली जाती है, टाउन में बसने के लिए चली जाती है। Leave the house with the shrine and the saints, यानी उस घर के साथ साथ उसने मंदिर को भी छोड़ दिया जहाँ वो जाया करती थी। एंड द सेंट्स, यानी जिस बालू पे, जिस रेत पे वो खेला करती थी, उस उसको भी उसने छोड़ दिया। एंड द फ्लोरिंग श्रब्स, वो जो श्रब्स थे, जो झाड़ियाँ थे, जैसे फूल लगे हुए थे, उनको भी उन्होंने छोड़ के चले गए शहर की ओर। And the wide rabid mouth of the Arabian sea, जिस समंदर के किनारे बालू पे, रेत पे वो खेला करते थे, उस जगह को भी वो छोड़ करके चले गए, यानी कि विरासत को छोड़ करके वो चले गए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, and I know the rats are running now across the darkened hall, they do not fear the dead. I know the white ants have reached my home and have raised on walls. अब वो अंदाज़ा लगा रही है कि जो चूहे हैं वो अपने बिल से निकलते हैं और घर के चारों ओर, घर के घर में इधर उधर घूमते रहते हैं, ठीक है।
और फिर क्या कहते हैं कि वाइट एंड्स, वाइट एंड्स भी आ गए। वाइट एंड्स का मतलब होता है दीमक। दीमक भी आ गए होंगे घर में और घर की जो विरासत है उसे ख़त्म कर रहे हैं। घर की विरासत को वो सभी एंड्स ख़त्म कर रहे होंगे, दीवारों पे चढ़ गए होंगे, ठीक है। स्टैंड टोटेम्स ऑफ ब्यूरियल, यानी जब भी, जब जो उनकी great grand great grand mother थी उनकी डेथ हो गई, यानी कुल देवता जो थे उसे जब ब्यूरियल किया गया, at night in stillness from every town I live in I hear the rattle of its dark death, यानी वो जहाँ भी रह रही है, टाउन में रह रही है kamla das, वो अपने विरासत को याद करके वहाँ रहेगी कि, कि कैसे उसकी विरासत जो है वो ख़त्म हो रही थी, ख़त्म हो रही है और ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। The noise of rafters creaking and the windows whine, I have let you down. यहाँ कह रहे हैं कि जो विंडोज़ थे वो वाइन कर रहे थे, वाइन कर रहे थे मतलब उससे कराह निकल रहे थे, मतलब कि उसकी कंडीशन अच्छी नहीं थी। तो अपने विरासत के बारे में वो बता रही हैं कि कैसे वो धीरे धीरे ख़त्म हो रही हैं, जो उसकी ग्रेट ग्रैंड मदर संजो के रखी थी, लेकिन वो अब धीरे धीरे ख़त्म हो रही उसकी मौत के साथ। I have let you down, I have let you down, old house I seek forgiveness. अब वो माफ़ी मांगती हैं, kamla das माफ़ी मांगती हैं और कहती हैं ओ मदर्स मदर्स मदर, यानी ये मदर्स मदर्स मदर का मतलब हो गया कि वो उसकी ग्रेट ग्रैंड मदर, ठीक है। I have plucked your soul, मैंने आपके सोल को, आपके आत्मा को निकाल लिया है, like a pip from a fruit, जैसे कि एक फल से उसके बीज को निकाल लेता है, मैंने आपके आत्मा को निकाल लिया है। And I have flung it into your pyre, और मैंने जो चिता थी, जो आग है, उस पर मैंने उसको डाल दिया। Call me callous, call me callous, मुझे हठीले कठोर कह सकते हो, बड़बोले कह सकते हो, कॉल मी सेल्फिश, मुझे सेल्फिश कह सकते हो, but do not blame my blood, लेकिन कभी भी मेरे blood को ब्लेम नहीं करना। वो क्यों? क्योंकि so thin, so clear and so fine, क्योंकि मेरा blood है clean, clear and fine. It means कि परफेक्ट blood जो मुझे हेरिटेज से मिला है वो मेरे पास है। अब मुझे, अ, blood को ब्लेम नहीं करना। The oldest blood in the world, और ये जो blood है, ये जो blood है सबसे बेस्ट blood है, ठीक है। That remembers as it flows, और जब भी blood वेंस में दौड़ता है तो सारी यादें जो है वो रिमेंबर करता है, याद करता है, अपने विरासत को याद करता है। All the gems and all the golds, जितने भी आभूषण थे, जितने भी, अ, जो गोल्ड वगैरह थे उन सब चीज़ों को भी याद करते हुए, and all the perfumes and the oils, जो परफ्यूम्स और ऑयल्स उसकी ग्रेट ग्रैंड मदर जिक्र करती थी उसको भी याद करते हुए वो blood है हमारे अंदर। And stately and the stately elephant ride, और उस एलिफेंट राइड को भी जो बहुत अच्छा माना जाता है एलिफेंट राइड, उसको भी याद करते हुए यहाँ kamla das इस पोएम को एंड करती है। तो बच्चों ये कविता कैसी लगी आप ज़रूर से ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। आपके अंग्रेजी कैसे स्ट्रॉन्ग है उसको लेकर के बहुत सारे वीडियो बनाने चैनल पे, आप ज़रूर से ज़रूर देखना। Thanks for watching.